Hello friends, welcome back on my YouTube channel. दोस्तों आज की इस video में आपको सिखाने वाला हूं, दोस्तों अगर आपके मोबाइल में भी प्रॉब्लम आ रही है, Video dekhte dekhte ऑटोमेटिक screen off हो जाती है या फिर ऑटोमेटिक फ़ोन लॉक हो जाता है, दोस्तों इसके तो काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं। जो भी मैं आपको कारण बताऊंगा और सोल्यूशन बताऊंगा, उन सभी सोल्यूशन को आपको अच्छे से सुनना है और कारण को भी सुनना है, तभी आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो पाएगी। ठीक है दोस्तों, बिना देर के अपने Video को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे बड़ा कारण है दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। ठीक है, मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको जहां पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है डिस्प्ले का, जहां पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहले दोस्तों आपको जहां पे चेक करना है जो कि स्क्रीन टाइम आउट का जो होता है, जहां पे सेटिंग आपको जहां पे देखना है, अगर आपका जहां पे 50 सेकंड है या फिर 30 सेकंड है, आपको इसको बढ़ाकर 10 मिनट या फिर 30 मिनट पर रख देना है। ठीक है, उसके बाद आपको थोड़ा सा बैक आना है। ये दोस्तों आपको सेटिंग कर लेनी है पहले। ठीक है, उसके बाद थोड़ा सा बैक आओगे जैसे ही, जहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्क्रीन एंड सिक्योरिटी का। ठीक है, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिक्योर लॉक सेटिंग का। ठीक है, जहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपको जहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक ऑटोमेटिकली। ठीक है, जहाँ पे आपको क्लिक करना है और आपको चेक करना है, अगर आपका जहाँ पे इमीडिएटली है या फिर 5 सेकंड पे है, आपको इसको बढ़ाकर 30 सेकंड पे कर देना है। ठीक है, ये दोनों सेटिंग दोस्तों आपको कर लेनी है सबसे पहले। ठीक है दोस्तों, जो भी आप अपने मोबाइल में Video देख रहे हो, अगर आप ऑफलाइन Video देख रहे हो तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप आपके मोबाइल का जो वर्जन है बहुत छोटा है, ठीक है, और आप फुल एच डी या फिर फोर के में Video देख रहे हो जो कि आपका मोबाइल सपोर्ट नहीं करता, इस कारण भी आप Video dekhte dekhte ऑटोमेटिक आपका फ़ोन स्विच ऑफ भी हो सकता है या फिर डिस्प्ले ऑफ हो सकती है या फिर लॉक हो सकता है। ये भी दोस्तों सबसे बड़ा कारण होता है। ठीक है, अगर आप हाई क्वालिटी या फिर हाई रेजोल्यूशन की जो Video होती है अगर वो देखते हो अपने मोबाइल में और आपका डिवाइस जो है वो सपोर्ट नहीं करता है, इस कारण भी आपका मोबाइल चलते चलते बंद हो जाता है, स्क्रीन ऑफ हो जाती है। दोस्तों आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। ठीक है, या फिर दोस्तों आप कोई ऐसे प्लेटफॉर्म पे Video देख रहे हो, इंस्टाग्राम हो गया या फिर यूट्यूब हो गया, दोस्तों बग प्रॉब्लम भी हो सकती है। ठीक है, उसी एप्लीकेशन पे जैसे हम मान लीजिए हम यूट्यूब पे कोई Video देख रहे हैं, चलते चलते मोबाइल स्क्रीन ऑफ हो जाती है, तो समझ लीजिए आपका जो यूट्यूब अकाउंट है उसमें बग प्रॉब्लम है। आप यूट्यूब को या फिर जिस भी प्लेटफॉर्म पर आप Video देख रहे हो, ठीक है, उसको आप फीडबैक दे सकते हो, इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। या फिर उसी एप्लीकेशन को आप अपडेट कर सकते हो या फिर फोर्स स्टॉप करके चेक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, यही कुछ कारण है जिनके कारण हमारा Video dekhte dekhte फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाता है या फिर लॉक हो जाता है या फिर स्क्रीन ऑफ हो जाती है। दोस्तों इस Video में बस इतना ही। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे मैसेज जरूर करें, आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you.